आप लोग देखते हों कि हाथ ही जो धीरे धीरे चलता है चुवा तेजी से चलता है हाथ जल्दी थक जाता है चुवा नहीं थकता है क्यों क्योंकि जितने भी लार्जर एनिमल्स होते हैं या लार्जर फ्रांट्स होते हैं उसमें केमकर रियक्शन्स धीरे धीरे होते हैं ठी इसे मैंने बताया आपको एलिफेंट में क्या होता है उसका मास बहुत ज्यादा होता है और मास ज्यादा होने के कारण उसमें केमिकल रियेक्शन्स बहुत कम होता है यानि मेटापोली के रियेक्शन्स बहुत ही कम होता है और मेटापोली क्रियेक्शन्स कम होता है यानिका एनर्जी ज्यादा उत्पन नहीं हो पाता है इसलिए हाथ ही या कोई भी बड़ाई जानवर जोते हैं वो धीरे धीरे चलते हैं क्योंकि उनमें एनर्जी उनका उतना जेनरेट नहीं हो पाता है और उसलिए अगर मैं छोटी जीवकबाद तो उन जैसे रेट करी कीक्या